Hello friends, welcome to study news. इस वीडियो में हम आज के सवालों को सॉल्व करेंगे जो परीक्षा से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। सो लेट्स स्टार्ट. पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पुणे में वैश्विक व्यापार सेवाओं जीबीएस के संचालन के लिए एक बड़ा नया केंद्र स्थापित करेगा? इसमें ऑप्शन ए है Total S A, B British Petroleum, C Chevron Corporation, D General Electronic. इस प्रश्न का उत्तर है ब्रिटिश पेट्रोलियम। ब्रिटेन की तेल प्रमुख कंपनी ब्रिटिश पेट्रोलियम पुणे में अपनी वैश्विक व्यापार सेवाओं जीबीएस के संचालन के लिए एक बड़ा केंद्र स्थापित करेगी। इस केंद्र की स्थापना से लगभग 2000 कर्मचारियों को रोजगार मिलने की उम्मीद है। दूसरा प्रश्न है, 2020 के विश्व शरणार्थी दिवस का थीम क्या है या विषय क्या है? इसके ऑप्शन है, option A take a step, option B every action counts, option C we stand together with refugees और ऑप्शन डी होप। तो इसका उत्तर है एवरी एक्शन काउंट्स। 2020 के विश्व शरणार्थी दिवस का विषय एवरी एक्शन काउंट्स है। विश्व शरणार्थी दिवस प्रतिवर्ष 20 जून को मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न है, जून 2020 में कुबाटबेक बोरोनो को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन ए है कजाकिस्तान, बी तुर्की, सी किर्गिस्तान और डी वियतनाम। तो इसका उत्तर है किर्गिस्तान। हाल ही में कुबाटबेक बोरोनो किर्गिस्तान के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं। किर्गिस्तान की संसद ने पूर्व कैबिनेट अधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के जांच के कारण अपने पूर्ववर्ती के इस्तीफा देने के बाद 17 जून 2020 को कुबाटबेक को प्रधानमंत्री के रूप में पुष्टि की है। ये किर्गिस्तान के इकतीसवें प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त हुए हैं। अगला प्रश्न है, जून 2020 में टाटा पावर की पूर्ण स्वामित्व वाली शाखा ने निम्नलिखित में से किस राज्य में 100 मेगावाट सौर परियोजना विकसित करने का अनुबंध किया है? इसमें ऑप्शन है, ऑप्शन ए है तेलंगाना, बी महाराष्ट्र, सी कर्नाटक और डी पंजाब। इसका उत्तर है बी महाराष्ट्र। जून 2020 में टाटा पावर की पूर्ण स्वामित्व वाली शाखा ने महाराष्ट्र राज्य में 100 मेगावाट सौर परियोजना विकसित करने का अनुबंध प्राप्त किया है। Tata power renewable energy limited को परियोजना के लिए महाराष्ट्र राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड एमएसईडीसीएल से एक पत्र प्राप्त हुआ है। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में किस फुटबॉल क्लब ने अपना छठा इटालियन कप जीता? ऑप्शन ए है Barcelona, B Real Madrid, C Juventus, D Napoli. इसका उत्तर ऑप्शन डी हो जाएगा नेपोली। नेपोली ने जुवेंटस के साथ ज़ीरो ज़ीरो के ड्रॉ के बाद अपना छठा इटालियन कप जीता।
अगला प्रश्न है, कौन सा देश डब्ल्यूटीओ की duty free quota free scheme के तहत चीन को निर्यात किए गए अपने माल के संतानवे प्रतिशत पर ज़ीरो टैरिफ सुविधा प्राप्त करेगा? ऑप्शन ए है Pakistan, B Indonesia, C Malaysia, D Bangladesh. इसका उत्तर डी बांग्लादेश है। बांग्लादेश डब्ल्यूटीओ की duty free quota free scheme के तहत चीन को निर्यात किए गए अपने माल के संतानवे प्रतिशत पर ज़ीरो टैरिफ सुविधा प्राप्त करेगा। अगला क्वेश्चन है, IMD 2020 world competitiveness ranking विश्व प्रतिस्पर्धा रैंकिंग 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है बयालीसवां, बी तिरालीसवां, सी चौवालीसवां और डी पैंतालीसवां। इसका उत्तर है ऑप्शन बी तिरालीसवां। भारत प्रतिस्पर्धा रैंकिंग 2020 में तिरालीसवें स्थान पर है, जबकि पहले स्थान पर सिंगापुर है और दूसरे स्थान पर डेनमार्क है। पिछली बार प्रतिस्पर्धा रैंकिंग में भारत अड़सठवें स्थान पर था। अगला प्रश्न है, गरीब कल्याण रोजगार योजना का शुभारंभ बिहार के किस जिले से हो रहा है? ऑप्शन ए है Patna, B Khagaria, C Saran, D Chhapra. इसका उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा खगड़िया। बिहार के खगड़िया जिला से गरीब कल्याण रोजगार योजना का शुभारंभ हो रहा है। इस योजना के अंतर्गत देश के जिन प्रवासी मजदूरों के पास अपना राशन कार्ड नहीं है, उन मजदूरों और उन मजदूरों के परिवारों को अब पाँच किलो चावल और गेहूं और एक किलो चना प्रति परिवार के दर से दो माह तक सरकार द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। इससे देश के करीब आठ करोड़ प्रवासियों को फायदा होगा। अगला प्रश्न है, 2020 के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का थीम क्या है? ऑप्शन ए है घर पर योग और परिवार के साथ योग, ऑप्शन बी है योग और अनुशासन, ऑप्शन सी है शारीरिक दृढ़ता के लिए योग, ऑप्शन डी है योग और सामाजिक दूरी। इसका उत्तर ए है घर पर योग और परिवार के साथ योग। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रतिवर्ष 21 जून को मनाया जाता है। यह छठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। आखिरी और दसवां प्रश्न है, चर्चा में रही अथिरापल्ली जल विद्युत संयंत्र किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन ए है कर्नाटक, बी केरल, सी तमिलनाडु और डी आंध्र प्रदेश। इसका उत्तर है बी केरल। चर्चा में रही अथिरापल्ली जल विद्युत संयंत्र केरल राज्य से संबंधित है। भारत में केरल के त्रिशूर जिले में चालकुडी शहर से 30 किलोमीटर दूर स्थित है। तो ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। So thanks for watching this video. Please subscribe, like and comment.